दर्शुक नमस्कार विश्ट के खास उनाकत इस कारेक्टर में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ आपका होस्ट संजय इमिरे और आज हमारे साथ में एक शहर के ऐसी परसनलीटी है जिन्होंने साइबर में कापी अच्छा काम कास कर रहे हैं LLM किया है, साथी साथ LLB किया है, MBA किया है और PhD in Criminal Law में भी आपकी हो चुकी है इतने नहीं तो आप University के Gold Medalist एक अच्छे Student भी हो और जहां तक बात है कि 1989 से लेके 90 तक के बैच के आप MPSC State के Top 4 भी हो इतने नहीं तो Best Command Officer क्योंकि कोई बड़ी बात नहीं होती, बहुत कामकाज होता है, ऐसे में Best Command Officer होना अपने आप में बड़ी बात है और वो भी उनने कर चुके है और सर के बार में मैं बता दूए कि सर आप Indoor हो चाए Outdoor हो Best Detection हो या और जो Conviction हो उसका जो सब कुछ जो अच्छा है जो Best Human Rights Commission of State Competition के भी आप हगदार हो कामकाज किया है और अब तक के साइबर में साइबर यह बहुत बड़ा क्राइम है और साइबर के लिए सर ने अब तक के 125 वेबिनार ले चुके है 125 वोले तो बहुत कम आकड़ा है लेकिन और भी आवेर्निस की जरूरत है हम उसके उपर में आना चाहेंगे पुलीस अफसर यदि बोला जाये तो पुलीस अफसर बोलते ही लोगों के एक लोगों में रोमान चाहता है रोम टे खड़े हो चाते कि पुलीस की जो एक बात होत होती है लेकिन पुलीस भी एक अच्छे खलाकार होती है जिया सर अच्छे क्रिकेटेर है सर आप अच्छे क्रिकेटेर हो अच्छे सिंगर भी हो साथी साथ जीमिंग करना है क्योंकि डोले शोले बनाना कि इसको अच्छा नहीं लगता है और सर की ये खासेत है कि सर ने अप नागपुर में भी आप काम कर चुके हैं आप एसेपी ट्राफिक में भी काम किया है, क्योंकि शहर है यातायत को लिए जो नियों मों का फालन क्टी नहीं हो, अब लोगों करना पड़ता है, वो चुटकी में हल किया है डॉक्टर अशुक्प बागुल साहिनों ने. लॉस आप चाहे लॉस का लाइफ हो या प्रापर्टी को रोखने के लिए भी आपने काम किया है और अभी आप साइबर के एक अफसर हो जिम्मेदार अफसर हो और अब तक कि आपने कापी डिटेक्शन किया है और कई लोगों को नयाय मिला के दिया है तो दरशुकों ये था तक कहते हैं अब हम सीधा आज के पोलिस अपसर और खासमुलाकाति सक्कार्यष्भरन के आज कि हम महीमान अशुक बा vaagul साब के और हमारा पहला सवाई कि मैं इतना आपको बताना चाहूंगा कि साइबर क्रैम जो है ये एंडुमें वहत सारे फर्क है एक्जमपल हर तरह का ट्राइशनल क्राइम जो कि रेप है मर्डर है एक्स्टॉर्शन है डेपर्टी है रॉबरी है किड्नेपिंग है थेफट है एजब इस उसमें एक चीज इंपोर्टन होती है कि क्रिमिनल को सीन ओफ क्राइम पे विक्टिम के साथ हाजि रहना जरूरी होता है फिजिकली जो कि साइबर क्राइम में जरूरी नहीं है फॉर एक्जमपल अभी संजय जी यूर वंडर्फुल आंकर और वंडर्फुल रिपोर्टर आपने इस शेतर में बहुत मेहनत से काम किया है बढ़ी अच्विमेंट्स लिए आप लोग आपको जानते हैं लोग आपके प्रॉब्लेम्स लगे आपके पास आते हैं आप अगर सोशल मेडिया पर अक्टिव है जैसे कि फेस्बुक का आपका अकाउंट है ट्विटर है वाट्साप है इंस्टाग्राम है जो भी है तो साइबर क्रिमनस क्या करते है कि वो फूरा स्टडी कर करके दे विल गो थूर प्रोफाइल आप जैसे इंपोर्टन वेक्ति का फेस्बुक अकाउंट डुप्लिकेशन करके या क्लोनिंग करके शायद लोगों को चीट किया जा सकता है तो बड़ी आसानी से कर सकते है बट इसके लिए उस साइबर क्रिमनल को आपको मिलना आपके टमोंट सब्सकुल्स चarten क्राइब meer जैसे कि आरमी होती है इलट्री होती है उन्合किनला युद्ध लड़ती है जमीन पर एइरफ ऑसे लड़ता है हवा में वेतर है नेवी युद्ध्ध लड़ती है पाणी में या पानी के अउपर शायबर वार शाइबर उद्ध सिर्गा यह काफी मातरा में भड़ चुका है, इसके बहुत सारे कारण है, सबसे इंपोर्टन कारण है कि लोगडाउन के वज़े से लोगों को जो थोड़ा सा अनेम्प्लाइमेंट हो या जैसे बोलते है खाली दिमाग शैतान का घर, तो जिन जिन लोगों के पास नॉलेज है, उन ल चुका है, तो साइबर क्राइम को हम यही बोल सकते है कि एनी क्राइम, एन एक्ट और इट्स ओमिशन विच इस कमिटेड अंडर दी लॉइन फोर्स अडर टाइम ऑप कमिशन आप करिवाचा है, यह कानुन में अपरात की परिवाचा है, कि कोई भी अपरात अगर संगनक के साथ इंटरनेट के साथ इलेक्टर्नीक ग्याजट के साथ यह उसके इस्तेमाल से करते हो तो उसको साइबर क्राइम बोल जाता है, दूसरा सवाल यह था कि जिस प्रकार से सेक्स्टोर्शन की बात हो या ब्लैक मेलिंक की बात हो, या आरतिक जो exploitation जो होता है वह कैसे किया ज कहते हैं फिलाल पुलिस का काम यह हुता है कि आप Crime के ट्रेंड को जानो Cuba में जाधा जांटार भर उसको कंट्रोल करो तो फिलाल जो Crime porta fire थोड़ा ज्यादा बोल सकते हैं फोड़ा सब्सक्र торण कहा बोल बखुए जो आपने बोलाydı इस डंग से explain कर सकते हैं कि आपको आपसिन बाते जिसमें कि आपसिन एसमेस, पोस्ट, चाटिंग, कम्मुनिकेशन, फिर वो पिक्चर्स के द्वारा हो, वर्ट्स के द्वारा हो या वीडियो के द्वारा हो या और किसी द्वारा हो इसका जब इस्तिमाल किया जाता है और सबसे पहले तो मैं आपके माध्यम से जनता को रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको सिर्प लिटरेट होना जरूरी नहीं है, लिटरसी इन टम्स ऑप एबिलेटी तो रीड और राइट इस नोट एनफ पर एनिबडी तो कंट्रोल साइबर क्राइम, आपको साइबर लिटरेट होना जब भी, साइबर लिटरसी से मेरा मतलब है, आप इंटरनेट जो कि आज हर किसी के डेली लाइफ का एक बहुत अहम उद्दा अंग बन चुका है, आपका यह कहना है कि साइबर लिटरेटी में समाज का हर जो तपका है कोई न कई विक्टिम दिखाई दे रहा है, बिल इसके शायद शिकार हो चुके बिल्ख होंगे या फिर हो सकते हैं, तो समाज का कोई भी तपका, irrespective of caste, religion, categories, financial status, you know, other status, he can become victim of cybercrime unless he is cyber aware, cyber literate and cyber safe. सर, यह तो बात ही होगे, लेकिन जाब सोचल नेट्वर्किंग के बात आती है, तो जो फेक अकॉंट जो बनाए जाता है, और किसी के माताम से किसी को पैसी के डिमांड की जाती है, तो यानि कहने का ततपर है कि जो एक अकॉंट जो होता है, उसका hacking भी किया जाता है, तो य जाता है, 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 जाता ads are being given by authentic people or not, यह बाट ठीक नहीं, इसके उपर बहुत सारे लोग कोट में गए है, कोट ने कुछ इसके बारे में distance भी दी है, आंडरेबल आई कोट ने वगरा, बट अगर आपने Google पे कोई number, customer care number search किया, तो वो number अगर fraudulent रहा, See, the people who are acting in this field are highly educated, ज्यादा तर टेक्नो से वी होते हैं, वो प्रोपेशनल तरीके से काम करते हैं, तो वो अपना mobile number दे देंगे, अगर आपने उस mobile number पे call किया, तो they are trained enough to play psychological tricks with you, यानि आपके दिल, आपके दिमाग, आपके माइड के साथ, वो लोग psychological tricks कहलते हैं, क्या सवाल पुछना चाहिए, तो सामने वाला क्या जवाब देंगा, और उसमें से वो criminal को जो जानकरी चाहिए, जी, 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 मेबी इन दा फॉर्म ऑप परसनल इंफॉमेशन ऑप आइडेंटिटी प्रूफ, अधार कार्ड, पैन कार्ड, अकॉंड नमबर, पासवर्ड, सीवीवी, ओटीपी, पिन नमबर, या एटियम नमबर, जो भी जानकरी उसको चाहिए, इन और टू कमिट फाइ या कुछ और एप से उसको अगर आपने डाउनलोड किया तो आपका स्क्रीन शेयर होता है, उन लोगों को जो जानकरी नहीं मिलनी चाहिए, वो मिल जाती और आपके साथ फाइनेंशल फ्रॉड हो जाता है, पिलकुल, और इस तरह से लोगों को कही ने कही बर्गला जाता ह इस प्रकार की जो लूट होती है, जो धुका दड़ी होती है, वो इसी के माद्यम से होती है, ऐसे में लोगों में अवेरिनेस की बहुत जरूरत है, सर इसी को लेके मेरा एक सबाल है है कि जो से पहर जी, अकॉट कितना घातक है, इसके बारे में आपने बता है, लेकिन क्रा आतोरा सेंशेशन बन जाता है, मिल्लियंस ओफ फ्यूज, अच्छी बात है, वो वीडियो या क्लिप्स किस चीज के होते हैं, नॉर्मली अगर आप देखोगे, तो वो एंटर्टेंट से रिलेटेड ज्यादा होते हैं, कि सिंगिंग का वीडियो, कि डांसिंग का वीडियो मिल्लियो, एक सेक्टा, बट और इसमें एंटर्टेंटमेंट वैल्यू जो होता है, वो शायद एक लेवल तक हो सकता है, लोगों को अच्छा लगता है, तो लोगों देखते हैं ये बात भी सही है, बट लोगों ने हमारी जान और माल की रक्षा, जो कि इंसान की प्रोड़ कान नाथि आक palavra मैं ये ल हमते हैं, नहीं हमारी कमरें से बात मिल्लचे और मोगों जयाए जो कि आक इंक रिपर्टर शाय्वर का ला प्री वूग्यार ओर्य इपासे माल कंपाने अम एक इंच्छा एधिशर benने की निए लिए बहुत मेहनत लिए हैं, आपने इस फिल्ड की जादा से जादा जानकरी लिए है, knowledge लिए है आपको aware किये है, आपने आपको, same rule applies to each and everybody, the person who is successful in his or her field is highly highly hard working and receptive, open minded, new ideas लेते है, लोगों ने भी यही करना चाहिए, कि internet के do's and don'ts क्या है, internet के rights and wrongs क्या है, use of internet के pros and cons क्या है, use of internet के black and whites क्या है, यह जानना जरूरी है, अगर आप यह जानोगे, तो आप अपने आपको cybercrime से protect कर पाओगे, वरना आप कभी भी कही पे भी cybercrime का विक्तिम हो सकते हो, माप कीजिए, या आप खुद कोई cybercrime knowingly and knowingly commit कर सकते हो, ignorance of law is no excuse, आप कोई crime करके court of law में यह नहीं बोल सकते कि सर, मुझे पता नहीं था, इसल cyber pollution की तरफ से हमने अभी तक सिर्फ नापपूर में ही नहीं, सिर्फ इधर में ही नहीं, सिर्फ महाराष्ट में ही नहीं, बलकि शायद पूरी इंडिया में या आउटसाइड इंडिया में, करिब सवासों वेबिनार्स अब तक हम ले चुके, उसके अलावा, electronic or print media के माध्य जो भी इसके माध्यम से बहुत बार लोग और करा चुके, लाखों करोड़ो लोग इसका लाव ले चुके, तो मेरी जंदा को रिक्वेश्ट है कि आज संजय जी ने या या और मैस ने जो आज ये आयोजित किया, उसके लिए मैं दिल से शुकरियाद करता हूँ आपका, आज भी कुछ शहरी इलाका हो या ग्रामिन का इलाका हो, वहाँ पे कुछ लोग है कि जिनको साइबर के बारे में कती ही पता नहीं है, लेकिन वे प्रतिदीन इसका शिकार होते हुए नजर आ रहे है, बिल्कुल सही, हाली मैं ऐक ऐसा देख रहे है कि जैसे फेस्बुक फ् हमको एक्सपोच करता है पूरी दुनिया के लिए या पूरी दुनिया को एक्सपोच करता है एक दुसरे के लिए, वैसे ही यूज आप इंटरनेट के दूज आंटोंट के हमको पता होना चाहिए, प्राइवसी सेटिंग होती है, आपका अकाउंट इफ यूर मेकिंग इट visible for the entire world, then you are, I am sorry, but you are becoming vulnerable to cyber attack, क्योंकि cyber crime क्या है, photoshop कर देना, copy paste करना है, आपके account में, जैसे account create करने की पद्दत होती है, उसको तो कोई भी follow कर सकते है, facebook पे, instagram पे कोई भी account open कर सकता है, ऐसा नहीं उनका policy की आप मत करो या आप मत करो, तो आप उस account open करने की एक बार procedure जान लेते हो, तो उसमें आप information की जगे, किसी और का information, किसी और का photo, किसी और की pic डाल दिया, तो duplicate account हो गया, तो ये बहुत आसान बात है, अब इसको कैसे रोके, तो आप अपनी personal जानकरी ज्यादा से ज्यादा शेयर ना करें, जो कि I am sorry, थोड़ा सा लोग की मानसिक्ता के खिलाफ है, because आज कल फे social media बहुत strong हो चुका है, social media पे कोई भी चीज बहुत immediately जल्दी viral हो जाती, public opinion मोबिलाइज करती है, तो आपको appreciation अगर लोग देते हैं, तो appreciation किसको आज अच्छा नहीं लगता, तो unfortunately इसमें हम यह भूल जाते हैं, कि अगर हमारी pic को या हमारी activity को कोई like, share या subscribe करता है, तो यह तो अच्छी बात है, बट उसी information का, उसी pic का, उसी video का, उसी पासवर्ड आपने आसान नहीं रखना चाहिए, normally लोग अपना mobile number, बीवी का नाम, हस्बन का नाम, बच्चो का नाम या और को number डाल देते, which is not good, आपका password बहुत ही unique होना चाहिए, unimaginable होना चाहिए, unpredictable होना चाहिए, बहुत सारे लोग auto save करके रखते, auto save अगर आपने किया और किसी ने क्लिक किया, तो your password is able to the entire world, what is the, क्या उसका logic क्या है, तो इन चीजों से बचना चाहिए, आपका password कम से कम 8 character long होना चाहिए, जिसमें की numbers, science और special features का combination होने चाहिए, ताकि कोई इसको predict ना करे, उसके बार, कुछ-कुछ software है, कुछ-कुछ antivirus है, firewall है, जो आप अपने system में, mobile में या laptop में install कर सकते, और अपने आपको protect करने के कोशिश कर सकते, बिल्कुल, पुलीस फ्राश्चासन का प्यचा काम करें, जहां cyber के बात आती है, तो अशुक भागुल साफ जैसे कही है, जावाच पुलीस officer में कहना चाहूंगा, और इनकी पूरी टीम है, वे काप अचा काम काच करती है, तेकिन सवाल ही कहाता है, कि जैसी अकसर यह देखा जाता है, कि इन पूरी घटनों में, नाइजीरियन लोगों का काफी सहवा, उनका ज्यादा इनवाल्मेंट रहता है, सर आप जब उनको डिटेट करने जाती है, उनके पास गिरफतारी के लिए आप जब जाते हो, कि आपके उपरे में हमले होते हैं क्या? जी, संजे जी, यह आपने काफी एहम सवाल पूछा है, बट इसको हम प्रोपेशनल हैजर्ड समझते हैं, पुलिस का काम है, जनता की अच्छे लोग की, लौ अबर्डिंग सिटिजन्स की, पीस लविंग सिटिजन्स की रक्षा करना, किस से? क्रिमनल से, अब जो क्रिमनल है, जिसको पता है कि मैं क्राइम कर रहा हूँ, वो तो अपने आपको बचाने के लिए हर तब तरीके का इस स्ट्रांग होते हैं यह लोग, तो कभी-कभी इनको जब हम उठाने या आरेश करने जाते हैं, वी रोध होता है, जैसे कि हमने चार-पाच मैना पहले एक अवरत के साथ 43 लाक रुपीज का फेस्बुक फ्रॉड हो गया, एक ऐसे अन्नोन विक्ति के साथ उस मैला ने दोस् किसी को क्रिटिसाइज करने का कोई उद्देश नहीं, यह गलती हम भी कर सकते हैं, आप अन्नोन विक्ति के साथ फ्रेंड रिक्वेश्ट या तो उसको बेचते हो, एक्षेप करते हो, चार्टिंग करते हो, उस विक्ति ने इस मैला के साथ इस दन से चार्टिंग किया, कि उसको कपड़े, मेकप का सामान, ज्वेलरी, जो कि नॉर्मल ए अवरतों का विक्ति होता है, वो सब दिखा दिखा के भेज भेज के उस अवरत से, उसने करीब एक मैने के दावरान, 43 लाक रुपेज का कैश ट्रांसपर कर लिया, अपने अकाउट में, अब यह अनिमेजने करने होंगी, बट हम क्राइम रेश्टर इसलिए करने आए है कि बाकी लोग को पता चले, बाकी लोग अपने आप से बचे, तो यह बात हमको उतनी उस वक ठीक नहीं लगी, क्योंकि आपको एक चीज बताना चाहता हूँ, हमारे अधरणिया सीपी, अमितेश कुमार सर, आपको इतना ही बताता हूँ, कि हमने कुछ हपतों में, वो मनी का ट्रेल, जहां पर पैसा गया है उस अवरत की अकाउंट से, उसको हम ने पूछा है, उसको आपने पूछा कि उस पर्टिकुलर केस में, ज्यादा डिटेल में ना बताते हूँ, आपको इतना ही बताता कि हमने कुछ हपतों में, वो मनी का ट्रेल, जहां पर पैसा गया है उस अवरत की अकाउंट से, उसको हमने डिटेक किया, कुछ पैसा गया था गोवा में, कुछ गया था नागालैंड में, कुछ गया था आसाम में, कुछ पैसा गया था कुछ दिल्ली के अकाउंट में, हमन इंटरनेशनल नाइजेरियन ग्याम को पकड़ने में हम सफल हुए और उनसे करीब करीब 18 से 20 लाख रुपे हमने वापीस वो कंप्लेंट को दिलवाने में सफल हुए आपको इतने बता तो को उनके चेहरे पे जो ग्राटिटूड था जिके आखों में आसू थे वो बोले कि स हमको तो लगता नहीं था बट यह बात मैं इसके लिए बता रहो कि यह तो पुलिस का काम है we don't want any appreciation or any phrase from anybody it is our duty but unless and until you are aware how can you prevent all yourself from commission of crime तो नाइजेरियन्स को उस वक तैरेश करने जब हम वो बस्ती में गए उनका एक बहुत बड़ा वापे एरिया है अमारे इंस्पेक्टर मिशर शीर सागर एपिया मिश्टर मानेयान हमारा पूरा टीम था उनको बहुत उनके साथ जो औरते थी वो भी काफी तबड़ी माफिया को जो की काफी रोबस थे उनको आइरिश करने में हम सफल हुए तो होता है कभी-कभी प्रोफेशनल आजरोड़े बट वी आ ट्रेंड फॉर जो कानून की बाशा समझता है उसका हम रिस्पेक्ट करते है जो कानून की बाशा नहीं समझता है उसने पुलिस से बहु कई लोग ऊ겁 एसे फंजे अकрист अकान्स के माध्दें से या फ्रेंड होनाय के उपर में अगली जो महीला होती है चाहिए कोई भी स्टेट की हो वह अपना सर अंग प्रतरशन करती है और अंग प्रतरशन करने के बाद में पैसा। का स्फेय जो प्रेंड आल के बना जाते हैं और यही बात है कि लोगों को आज धडले से लूटा जा रहा है भारत वर्ष के कई राज्यों में राज्यों के कई शहरों में शहर के कई ऐसे शेतर में आज भी धडले से कई युवाओ को लूटा जाता है और यहां तक कि कई युवा इसके फरस्टेशन में आके सुसाइट क करने के कदम भी उठाते हैं सर मेरा सवाल यह था कि ऐसे में जो नाइजिरेन हो या इस प्रकार के जो आरोपी को गिरपतार किया जाता है तो इंडियाल पिनल कोड के माद़न से कौन सी कलमे लगा जाती है और क्या अपना यह जो कानून है क्या सही माने में इतना मजबूत है या उन्हें बेल देके फिर छोड़ा जाता है जी आपने विल्कुल सही बोला सक्ज़ जी बट सी आर्टिकल 20,21,22 अब इंडिया कॉंस्टुटूटूशन जी राइट टो लाइफ और लिबर्टी लिबर्टी या प्रोटेक्शन अगेर्स दबल जो पाडी आड़ नेचरन जी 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 बोला इसके लिए धाराय चीटिंग की धाराय 417 से लेके 420 ये से लेके बाकी सब सेक्शन से IPC में 467, 469, 70, 471, 472, criminal misappropriation, cheating and fraudulent documents, etc. इसके साथ Information Technology Act 2005, amended in 2001, इसके कुछ सेक्शन 43 से लेके 74 तक जो भी सेक्शन से जिसमें की अलग-अलग Information Technology Act का crime, जिसको के हम generally cyber crime बोलते हैं, उसको define किया गया है, अब आप अगर देखे, law of bails, law of bails, उसमें ये लिखा गया है, कि bail is right, jail is exception, यानि हर व्यक्ति का जिसके ओपर कोई ना कोई आरोप है, उसको bail मिलना है, उसका right है, अगर exceptional case है, तो युसको jail में भेजेगा, जिसको कानून में लिखा गया, अब इसको कुछ कानून अपवाद है, for example, Makoka, MCOCA, Prevention of Atrocities Against Asset and Estes Act, Post-Co Act, कुछ अलग-अलग कानून है, जो कि special कानून है, जिसमें की bail का provision नहीं है, अब Information Technology Act इसमें bail के provisions है, जो कानून crime होता है, वो cognizable होता है, non-cognizable होता है, bailable होता है, non-bailable होता है, tribal by special magistrate होता है, उसमें punishment तीन साल से लेकि पास साल तक या ज़्यादा भी होती है, fine एक लाख रुपे से लेकि पास लाख रुपे तक या ज़्यादा भी होता है, आपने जो सवाल पुछा, अगर किसी को police ने arrest किया है, उसको court of law के सामने produce किया है, अगर प्रोसीजर में लिखा है कि बैलेबल है, तो उसको बैल देना है उसका हक है, judicial officer की कानून जिम्मेदारी है, तो बैल पे छूट जाते हैं, बट आपको इतना ही बताना चाहता हूँ कि law implementing agency जितना strong है, जितने legally, procedurally, lawfully and otherwise they are competent, they are better place to control the crime and criminals, तो हम हमारे CP सर ने हमको भी training दिया है, और हम बाकी police station के officers को training देते हैं, हम अपने आपको भी knowledge level से update करा रहे, और पूरे नाखपुर शिटी के सभी अभी हर police station में local cyber cell की स्थापना हमारे आधरनी पुलिस आउगता सर ने की है, तो जन्ता को सिर्फ साइबर police station में आने की जरोत ने, you can approach the local police also, where your complaints will be addressed, तो अशुक भागुल साब ने कापी अच्छे जान कर दे दिया, और दर्शक मैं आपको बता दूँ के नाखपुर के जो police commissioner है, अमितेश कुमार साहब हो, या वरिष्टर police अधिकारी जो है, सुनील फुलारी साहब हो, इनका बहुत अच्छा काम काज चल रहा है, इसमें कोई दोरा नहीं है, और इनके मारके दर्शन में फिर अशुक बागुल साहब जैसे जावाच पुलिस अधिकारी हो, ये कापी अच्छा काम काज कर रहे है, सर, एक और शाहर में जनल संख्या तो बढ़ रही है, काम काज बढ़ रहे है, क्राइम का ग्राब भी बढ़ रहा है, मगर पुलिस की संख्या भी कम है, कितना बड़ा चालिंज होता है इससे में काम काज करना है? जी आपने काफी अत्तक सही बोला है, क्योंकि जो पुपुलेशन और पुलिस का प्रपोर्शन है, उसमें इंप्रॉव्मेंट अगर होता है, तो क्राइम कंट्रोल करना रिलेटिवले आसान होंगा, इंपर्टन बात यह है कि कोई स्पोर्ट्स का अगर टीम है, क्रिकेट का टीम है, वो हर किसी को हराते हैं, जैसे 83 वर्लकप में कपिल योगे, कपिल योगे, साब की टीम ने सब को हराया, मिस्टर महेंदर सिंह दोनी ने हमको टेस्ट मैच में नंबर ओन बनाया, 54 का वल्लकप जिताया, T20 का वल्लकप जिताया, अभी हम IPL भी देख रहे है, कौन सा टीम हमेशा जितता है, जो टीम कॉम्पेटन्ट होता है, जिसमें excellent players होते, तो संख्या बढ़ाना, manpower बढ़ाने जितना जरूरी है, उतना भलकि उससे कई ज़्यादा जरूरी कि हम, हमारा productivity, हमारा effectiveness, हमारा professional competence, हमारा level of knowledge, हमारा physical, mental, intellectual, legal, spiritual, emotional and other kind of competence हम अगर बढ़ाते है, पुलिस अगर बढ़ाती है, तो पुलिस के जो service जनता को देना चाहती है, पुलिस, उसके quality में बहु हमारे senior officers ने हमको बताईए, हम और हमारे team इसमें बहुत मेहनत कर रहे है, और अच्छे results देने की कोशिश कर रहे है, और अच्छे results आएंगे, बिलकुल कापी अच्छे जानकर देते हो, इन्होंने यह जो बात कही है, इनके उपर से मुझे एक ही बात समझ में आ रही है, कि methyl orange, methyl orange का जो property जो होती है, कि वो भले एक बुन, अगर पुरे पानी के pot में यह गिर जाए, तो वो पुरा color में करता है, यह पुलिस की संख्या कम रहना यह कोई बात नहीं है, बलकि पुलिस किस तरह से, किस force के साथ में काम करिए, यह कापी माइना रखती है, यही बात अश साथ में यह काम काज हुआ है, साइबर के, जिसके चलते, आज उनको जीना हराम हो चुका है, या वे अपनी बात पुरी तरह से बता नहीं पा रहे है, ऐसे में जो मन, उनके मन में जो डर बैठा हुआ है, आज इस खास मुलाकात कारेंट के माध्यम से, आप दर्शकों को क् होंगे, जिनके साथ यह घटना घटी है, मगर वो बाहर नहीं आ रहे है, किसे से बात नहीं कर रहे है, उनको पुलीस प्राशासन क्या टाकत दे रही है, फिर से एक बार बहुत अहम स्वाल पुचा है संजेज, आपने, आपके माध्यम से में जनता को इतना ही रिक्ष्ट क करना चाहता हूँ, कि आपको डरनी की कोई पारण नहीं है, आपको केरफुल होना जरूरी है, तो कि डरने से प्राबलम अगर स्वाल होते हैं, तो डरना बनता है, अगर आपके डरने से आपको खुद का बिप्पी बढ़ रहा है या लो हो रहा है, आपका mental, emotional या physical balance जिन्दगी में उतार चड़ाव होते हैं, शायद ही ऐसा कोई इंसान हमको मिले कि जो बोलेगा कि मेरे जिन्दगी में कोई दुख नहीं है, कोई गम नहीं है, और irony of the fact है कि हर किसी को अपना दुख, अपना problem आप मारे उपर आया संकट, वो बाकी लोगों से बढ़ा है, ऐ कोई बात नहीं, मेरे आपको इतना ही रिक्वेस्ट है कि एक इंसान मंदिर में गया, वो बगवान को बोल रहा था कि भगवान तुने मेरे उपर बहुत बढ़ा अन्या कि है, तुने मुझे इतना गरीब बनाए कि मेरे पैर में चपल तक नहीं, बड़ा नाराज हुआ, द तो मैं आपके माध्यम से जनता को यही बताना चाहूंगा, कि आपका दुख, आपका संकट, आपका प्रोब्लेम दुनिया में सबसे बड़ा नहीं है, हर प्रोब्लेम के उपर सोलुशन होता है, आपके साथ अगर जैसे संजु भाई ने बोला वाई से, अगर कोई घटना होई है, डरने का कोई कारण नहीं है, you be confident, be bold, be a balanced kind of personality, approach police immediately, आप पुलिस के पास जल्दी आईए, पुलिस सक्षम है आपको मदद करने के लिए, हम हमारी हापी जो भी लोग आते, क्योंकि mentally disturbed होते है, physically disturbed होते है, कभी-कभी किसी का financial loss हो गया है, कभी-कभी किसी का कोई option video या पिक्स किसी हमारी मा बहन का Instagram, social media पे आ चुका है, बड़े disturbed होते है, हम पहले उनको counseling करते है, उनको पानिवानी पिला के उनके साथ बाते करते है, उनको हम normal करते है, उसके बाद immediately हम उसका crime register करते है, या जो भी कारवई करने हो करते है, उसके बाद उसका investigation करते है, उसके बा जो कि एक बड़ा sensitive issue है, दुनिया के बहुत सारे so-called developed nations में pornography and prostitution is a license business, हमारे देश में नहीं है, तो pornography शायद किसी देश में license business हो सकता है, बट child pornography is a crime all over the world, तो child pornography में हमने नाखपूर city cyber police ने पूरे state में सबसे top का काम किया है, हमने करीब 38 cases, 38 cases we have registered till now, जिसमें की हमारे पास कोई complaint नहीं है, हमको सिर्फ एक video clip मिला है, जो कि child pornography को उजागर कर रहा है, हमने उस video clip का ध्यान करके, खुद सरकार की तरफ से फिर्यादी होके, किसी को राइम रेश्टर किये है, हमने खुद इन्विस्टिगेट किये है, मैंने खुद उसमें भहुत सारे अक्यूस को एरेश किया है, और हमने खुद उनको चार्चिट किया है, कोट आफ लौ में, इसमें एक चीज आपको बताना चाहूँगा, कि उसमें कुछ-कुछ आरोपी माइनर है, 12-14 साल के बच्चे ये सब करते हैं, तो मेरी आपके माद्यम से जनता को, समाज को, पैरेंट्स को, टीचर्स को, फ्रेंड्स को, रिलेटिवस को, और सभी को ये रिक्वेस्ट है, कि प्लीज आप एक दुस्रे से प्यार से बाते करें, ये छोटे बच्चों को confidence म लेके उनके साथ ब्यार से बाते करना important है, वरना ममी ड़ेडी बहुत busy है, बच्चे अपने, आज कले trend है, बच्चा बहुत चोटा है, वो रहना माँ उसके आत्मे मोबाल लेके खेलने लग जाता है, तो आप अगर खुद उसको मोबाल दे रहे हो, तो how can you ensure that he is not addicted to it, तो य बड़ा एक दुसरे में फसे हुआ ये problem है, हर किसी का अपना अपना रोल है, आपने जो पुलिस की संग्या कम है, बट अगर समाज, मिडिया, जनता और पुलिस एक दुसरे से मिल जाए, तो cyber criminals की खैर नहीं है, कौन कहता है कि आस्मा में सुराग नहीं होता, एक पत्थर त इन्होंने की है, तो दर्शो को आज cyber crime किस प्रकार का होता, इसके बारे में awareness किस प्रकार से किया जाता, इसके बारे में बहुत अच्छी सटिक जानकारी, आज के अमरे मैमान डक्टर अशोग बागुल साभ आज BCN के स्टूडियो में है, और cyber crime ये खास मुलाकात में उन्ह माम मारगदर्शन आपको किया है, यदि आपके पास भी कुछ इस तरह की घटना हो या बाते हो, अगर आप किसी से शेर भली नव करते हो, तो आप बिंधात शेर के कोई भी पूली स्थाने में जाईएगा, या प्रशास के भवन के शट्वे माले पे, cyber का office है, वहाँ आप आप जाईएगा, वहाँ आपको पुरा कॉंसलिंग किया जाएगा, मारगदर्शन किया जाएगा, और किसी से भी डरने की बिल्कुल जरुरत नहीं, क्योंकि दर के आगे जीत है, पूलीस हमारे साथ है, और जब भी कभी cyber crime होता है, तो ऐसे जावाज पूलीस अफसर से प्रदर्शन के माध्यम से लोगों को एक अलग दिशा में लेके जारे, उनका exploitation कर रहे, पैसे से लूट रहे, उनकी बदनामी करने की बार बार उन्हें थ्रेट कर रहे है, फिर भी आप ढरे नहीं, क्योंकि आपके होसले बुलन होना चाहिए, आपने बास शेयर करना चाहि आपको जरूर पुलीस प्रशासन मदद करेगा, इसमें कोई दोराय नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अशुक बागुल साब जो आज हमारे कारेक्रम में है, और मैं बागुल साब के बार में इतने बता देना है चाहतों कि happiness is the everyday sunshine of your life, तो दर्शुक्वा आप थ जे इजाज़त और आप देखते हैं, आपका अपना परसंदीदा प्रोग्राम, BCN News, नाकपुर, नमस्कार, मैं फिर से एक बार आपका स्वावत करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ, नमस्कार.